डेल्टा के रूप में तबाही मचा चुका कोरोना वायरस अब ओमिक्रॉन के रूप में एक बार फिर दुनिया के सामने। जानिए इसके क्या लक्षण हैं और इस वेरिएंट से हम अपना बचाव कैसे करें। आप देख रहे हैं डेली नॉलेज। डेली नॉलेज में आपका स्वागत है। ओमिक्रॉन वेरिएंट यानी B point one point one point five two nine सबसे पहले जो है दक्षिण अफ्रीका में सामने आया था। इसके बाद से यह दुनिया भर के कई देशों में पहुंच चुका है और भारत में अभी तक इसके दो मामले सामने आ चुके हैं, पर इस बात में कितनी सच्चाई है वो तो बाद में ही पता चलेगा। अभी तक इससे संक्रमण के लक्षणों के बारे में भी कुछ विशेष जानकारी सामने नहीं आ पाई है, क्योंकि डॉक्टरों के लिए एक तरह से ये नया वायरस है, इसीलिए डॉक्टर इसकी पूरी तरह से जांच करने के बाद ही इसके पूरे लक्षणों को बताएंगे। अभी तक सिर्फ इतना पता चला है कि ये फ्लू की तरह लक्षण शो करता है। इसके अलावा उन्हें सूखी खांसी, बुखार, रात में पसीना और सिर में दर्द जैसी शिकायत भी सामने आई हुई है। इस नए वेरिएंट से हमें डरने की बजाय हमें समझदारी से काम लेना चाहिए। स्वास्थ्य विशेषज्ञों के अनुसार कोरोना वायरस के किसी भी वेरिएंट से अगर आप सुरक्षित रहना चाहते हैं तो आपको वही उपाय यूज़ में लेने हैं जो अब तक हम लेते आए हैं, जैसे मास्क लगाना, हाथ सही से धोना और सोशल डिस्टेंस को मेंटेन करके चलना। और सबसे ज़रूरी बात है वैक्सीनेशन। जिन लोगों ने वैक्सीनेशन के दोनों डोज कंप्लीट कर लिए हैं उनको ओमिक्रॉन से खतरा कम ही है, बजाय जिन लोगों ने वैक्सीनेशन नहीं कराया है उनको ज़्यादा खतरा है। इसीलिए आप अपने आसपास के लोगों को भी जागरूक करें और सबको वैक्सीनेशन के लिए बताएं। आपका क्या विचार है ओमिक्रॉन वायरस के बारे में, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को शेयर करना और लाइक करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।